हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, कसक काय, कैसे हैं आप सभी? जी हाँ, मुझे यहाँ पर ये चीज़ बताते हुए आपको थोड़ी सी खुशी भी हो रही है और थोड़ा सा मुझे भी डर लग रहा है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए सर एंड मैम, आपका एग्जामिनेशन जो है वो अब आपके बहुत करीब आ रहा है। आज जो है सितंबर का मंथ ख़त्म हो रहा है, फिर अक्टूबर और मंथ ऑफ नवंबर, और यही चीज़ें जो है आपके एग्जामिनेशन के करीब आने की जो एंजाइटी है, यही फील करने के लिए जो है आप इतने समय से तैयारी कर रहे थे। लेकिन एट द सेम टाइम अब पता नहीं है कि आपकी तैयारी का लेवल क्या है, या ऐसे भी लोग हो सकते हैं जिन्होंने शायद अभी अपनी तैयारी जो है वो शुरू करी है। तो ऐसे में आपको क्या-क्या चीज़ें हैं जो Legal Reasoning की कवर करनी है और जिनको आप अफोर्ड नहीं कर सकते छोड़ना, वो यहाँ पर हम जो है कंसिडर करने वाले हैं। तो आज ये जो सेशन रहने वाला है वो इस चीज़ पे रहने वाला है कि 2024 के लिए अगर आप कर रहे हैं तैयारी तो किस प्रकार से CLAT के लिए आपको Legal Reasoning को जो है टैकल करना है। चलिए जल्द से जल्द बात करते हैं सर आगे और समझते हैं सबसे पहले ये कि आखिर कंसोर्शियम ऑफ एनएलयूज के द्वारा, आई रिपीट, आखिर कंसोर्शियम ऑफ एनएलयूज के द्वारा क्या वो चीज़ है जो हमको सिलेबस के तौर पे बताई गई है। तो कंसोर्शियम ऑफ एनएलयूज Legal Reasoning के लिए हमको ये बताता है कि आपको कुछ पैसेजेस पढ़ने को मिलेंगे जो नियर अबाउट 450 वर्ड्स के होंगे। ये पैसेजेस में कुछ फैक्चुअल सिचुएशन होगी, कुछ सिनेरियोज होंगे जिनमें आपके लीगल मैटर्स होंगे, और ये लीगल मैटर्स जो है ये पब्लिक पॉलिसी क्वेश्चन से रिलेटेड हो सकते हैं, मॉरल फिलोसॉफिकल इंक्वायरी से रिलेटेड हो सकते हैं। इसमें अब जो नेक्स्ट लाइन यहाँ पे कंसोर्शियम बोलने जा रहा है, ये लाइन बहुत ही ज्यादा कंट्रोवर्शियल लाइन है मेरे हिसाब से, और इवन अभी कंसोर्शियम ऑफ एनएलयूज ने अपने वेबिनार में भी ये कहा है that you will not require any prior knowledge of law. Sir हम ये चीज मान लेते हैं कि प्रायर नॉलेज ऑफ लॉ की आवश्यकता नहीं होगी, आपने ये क्लियर कट तरीके से यहां पर बोल दिया, बट इसके जस्ट आगे की लाइन पढ़िए, you will however benefit from a general awareness of contemporary legal and moral issues to better apply the general principles और propositions to the given fact. एक तरफ आप कह रहे हो कि प्रायर नॉलेज ऑफ लॉ नहीं चाहिए, दूसरी तरफ आप ये कह रहे हो कि आपको बेनिफिट मिलेगा जनरल अवेयरनेस से अगर आप कंटेम्प्रेरी लीगल इश्यूज पे टैप करके रखते हो तो। तो सर ये दोहरी मापदंड वाली बातें नहीं होनी चाहिए। खैर हमने तो ये समझ लिया, आपको भी ये चीज जो है जल्द से जल्द समझना होगा कि यस, वो सारे लीगल इश्यूज जो कि न्यूज में हैं, वो सारे लीगल एक्ट्स, वो सारे एक्ट्स और बिल्स जो कि न्यूज में हैं, और साथ ही साथ वो सारे के सारे कानून जो बार-बार न्यूज में रहते हैं, जो बेसिस है हमारे संविधान हो गया जैसे, कॉन्ट्रैक्ट हो गया जैसे, इनके बेसिक जो हमारे एलिमेंट्स हैं उनकी आप पढ़ाई करके रखें।
इतना जो है ये आपको करना जो है वो अनिवार्य हो जाता है। अगर आप इतना कर लेते हैं, ट्रस्ट मी, आप बहुत एक सब्सटैंशियल पोजीशन पे पहुँच जाएँगे। अब जो सवाल आएँगे आपको, उसमें आपको करना क्या पड़ेगा सर, आपको सबसे पहले पैराग्राफ में से कुछ रूल्स को और प्रिंसिपल्स को आइडेंटिफाई करके सेट आउट करना पड़ेगा। उसके बाद इन रूल्स और प्रिंसिपल्स को आपको जो है फैक्चुअल सिचुएशंस में अप्लाई करना है और फिर इन रूल्स एंड प्रिंसिपल्स को चेंज करने पर क्या चेंजेस आपके आंसर्स में आ सकते हैं, उन चीज़ों को एनालाइज करके आपको जो है आंसर तक पहुँचना है। ठीक है, अब सर स्ट्रैटेजी कैसी होनी चाहिए, किस तरीके से हम इसको फॉलो करें? तो सबसे पहले तो है आपको बेसिक लॉज को कवर कर लेना चाहिए। दिस इज समथिंग जो मैं हमेशा सजेस्ट करता हूँ। बेसिक लॉज में कौन से आते हैं सर? आप जो है सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को खत्म करिए। बट कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया तो सर इतना वास्ट सब्जेक्ट है, क्या इसके लिए, क्या इसके लिए हमको पूरी की पूरी लक्ष्मीकांत पढ़ना आवश्यक है? Because this is the kind of questions I have been getting from kids. नहीं जी, इट इज नॉट रिक्वायर्ड कि आप कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ें, बट आपको केवल क्या पढ़ना है सर, एक basic idea about the constitution आप ले लीजिए कि कॉन्स्टिट्यूशन बनके कैसे तैयार हुआ, what is the aim of having a constitution, and constitution होने की वजह से किस प्रकार से कोऑर्डिनेशन जो है वो हमारे यहाँ किया जाता है, क्या मिनिमल कोऑर्डिनेशन की आवश्यकता पड़ती है या फिर मैक्सिमम कोऑर्डिनेशन की यहाँ पर आवश्यकता पड़ती है। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज है that is the part fundamental rights, part 3 of the Indian constitution. ये आपको बाय हार्ट बनना चाहिए, इसको आप इन डेप्थ में जो है स्टडी करें। अगर आपने सैंपल पेपर देखा हो इस साल जो CLAT, अ, कंसोर्शियम ऑफ एनएलयूज के द्वारा रिलीज किया गया है, तो वो दो सैंपल पेपर्स किए गए। एक सैंपल पेपर में उन्होंने लीगल का जो आपको एग्जाम्पल दिया है वो दिया है आर्टिकल नंबर 25 और उससे जुड़ा हुआ essential practices, essential religious practices. वहीं अगर दूसरा पैराग्राफ देखें या दूसरा जो क्वेश्चन है वो देखें तो वो उन्होंने आपको दिया है MTP act, that is medical termination of pregnancy act. ठीक है, तो उन्होंने आपको दोनों ही पहलू के लिए तैयार रहने को कहा है कि भैया एक स्टैटिक पोर्शन जो है उसके लिए भी तैयार रहो and at the same time जो आपका policy subject matter in news है उसके लिए भी आप तैयार रहो। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि सबसे पहले तो आप अपना कॉन्स्टिट्यूशन को खत्म करिए। कॉन्स्टिट्यूशन को खत्म करने के लिए सबसे पहले आप उसका एक ओवरव्यू लीजिए कि कॉन्स्टिट्यूशन आखिर है क्या, ये बना कैसे, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली क्या है, फिर features of the Indian constitution क्या है। उसके बाद आप आइए सीधे जो है हमारे फंडामेंटल राइट वाले पार्ट में, उसको इन डेप्थ पढ़िए। फिर जो है आप इसका कंपैरिजन करिए with part 4 of the Indian constitution that talks about DPSP. जब ये डीपीएसपी और फंडामेंटल राइट्स के बीच का डिफरेंस आप पढ़ लें, उसके बाद आप फंडामेंटल ड्यूटीज के बारे में पढ़ें, थोड़ा सा आप एक आइडिया पार्लियामेंट के बारे में लें, देन आप एक एनालॉजी प्रेसिडेंट के बारे में लें, प्रेसिडेंट का ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर पढ़ें, प्रेसिडेंट का पार्डनिंग पावर पढ़ें, और साथ ही साथ अब आप जुडिशरी के बारे में पढ़ लीजिए।
जब आप इतनी सारी चीजें कर लेंगे, ट्रस्ट मी, आपका मोस्ट ऑफ द थिंग्स जो कॉन्स्टिट्यूशन में से करनी है वो सारी की सारी यहाँ पर समाप्त हो जाएगी। इसके बाद आपकी नेक्स्ट स्ट्रैटेजी जो होनी चाहिए वो होनी चाहिए कि आप सीधे जाकर कॉन्ट्रैक्ट को उठाइए। लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट में सबसे पहले समझिए कि ऑफर क्या होता है, एक्सेप्टेंस क्या होता है, कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, essentials of a valid contract क्या होते हैं। इसके बाद आप देखिए कि फ्री कॉन्सेंट क्या होती है, आप देखिए कि कंसिडरेशन क्या होता है। इन सभी चीजों पर जो है आप बात करने की कोशिश करिए। जब आप इन सभी चीजों को समझ लें, फिर आप देखिए कि performance of contract, performance of contract as well as discharge of contract, ये किस तरीके से होता है, नोवेशन क्या होता है, अल्ट्रेशन क्या होता है, रेमिशन क्या होता है, इन सब चीजों के बारे में जानिए। एंड अगर there is a breach of contract तो उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेज होंगे, क्या आप स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के लिए, अ, जो है प्ली फाइल कर सकते हैं, जो, अ, क्या आप जो है, अ, लिक्विडेटेड या अनलिक्विडेटेड डैमेजेस किसके लिए प्ली फाइल कर सकते हैं, इन सभी चीजों के बारे में आपको एक आइडिया लेना होगा। Once you are done with contracts, once you are done with contracts, have a deeper understanding of the law of torts. Law of torts, law of torts में सबसे पहले ये जानिए कि टॉर्ट लॉ आखिर होता क्या है, how is it different from the civil, uh, how is it different from the criminal law, how is it different from the law of contract, इसके बारे में जानिए। फिर उसके बाद वेरियस डिफेंसेस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट क्या, uh, ऑफ टॉर्ट्स क्या होते हैं, for example volenti non fit injuria, plaintiff the wrong doer, इन सभी चीजों को जो है आप डिटेल में पढ़ें। इसके बाद आपको जो है कुछ प्रिंसिपल्स के बारे में पता होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल वाइकेरियस लायबिलिटी क्या होता है, वाइकेरियस लायबिलिटी क्या होता है, इसके बारे में जानें। जब आप वाइकेरियस लायबिलिटी को कर लेते हैं उसके बाद आप आगे बढ़िए और अंडरस्टैंडिंग बनाइए about strict liability and absolute liability, strict liability and absolute liability. Once you are done with strict liability and absolute liability, तब सर एंड मैम आप बढ़ सकते हो अगले सब्जेक्ट की तरफ जो होगा आपका IPC, Indian Penal Code. Indian Penal Code की अगर बात की जाए तो अगेन ये एक ऐसा कानून है जिसमें आपको सब कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, बट एटलीस्ट जो बेसिक चीजें हैं, फॉर एग्जाम्पल थेफ्ट क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल आपको पता होना चाहिए मर्डर क्या होता है, आपको पता होना चाहिए कल्पेबल होमिसाइड क्या होता है। फिर जो चीजें न्यूज में चल रही हैं, फॉर एग्जाम्पल 498 ए, ये किस चीज के बारे में बात करता है, 377 क्या है, 124 ए जो है ये किस चीज के बारे में बात कर रहा है, 375 जो है ये किस चीज के बारे में बात कर रहा है। तो इस तरीके से कुछ इंपॉर्टेंट इश्यूज जो न्यूज में भी हैं उनको आप यहाँ से कवर करने की कोशिश करें।
जब आपके ये बेसिक लॉज हो जाते हैं, उसके बाद आपको जो है रोज एडिटोरियल पढ़ने की आदत तो डालनी ही डालनी है। एग्जामिनेशन में आपको एडिटोरियल से ही जुड़े हुए सब्जेक्ट मैटर्स आएँगे। लॉ का जो भी परिवर्तन हो रहा है, अगर कुछ न्यूज़ में है, उसका आपको एनालॉजी जो है वो एडिटोरियल से ही आएगा डायरेक्टली पैराग्राफ। इसीलिए अभी से आदत डालिए कि आप एडिटोरियल्स को पढ़ रहे हैं, जो भी आप सब्जेक्ट मैटर पढ़ें उससे रिलेटेड। नेक्स्ट, अब जो इंपॉर्टेंट इशू है वो ये है कि आपको सारे के सारे लीगल डेवलपमेंट और जो लैंडमार्क जजमेंट्स हैं इनको कवर करना है। पिछले एक साल में जितने भी लीगल डेवलपमेंट हुए हैं, जितने भी अमेंडमेंट्स कानूनों में हुए हैं, उनको आप पढ़ें। फिर वो एक्ट्स और बिल्स जो कि न्यूज़ में आए, जब भी पार्लियामेंट आता है सेशन में बहुत सारे एक्ट्स और बिल्स को जो है अमेंड किया जाता है, तो उन सभी एक्ट्स और बिल्स को जो है आप यहाँ पे पढ़ें। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखोगे तो ये जो एमटीपी एक्ट है ये इसलिए आया क्योंकि ये 2021 में अमेंड हुआ था एंड इसके रूल्स जो हैं अभी अभी नोटिफाई किए गए हैं। चूंकि इसके रूल्स नोटिफाई किए गए हैं एंड अगेन ये कंट्रोवर्शियल चीज़ है, तो सर इसलिए जो है इससे जुड़ा हुआ सब्जेक्ट मैटर आपको जो है उन्होंने सैंपल पेपर में पूछा है। ठीक है, इसके अलावा सर पब्लिक पॉलिसी से रिलेटेड इश्यूज जो हैं जो न्यूज़ में हैं उनको भी आप कवर करें। पब्लिक पॉलिसी से जुड़े हुए इश्यूज सच एज अगर हम बात करते हैं पब्लिक पॉलिसी से जुड़े हुए इश्यूज की, तो आपने I believe कि देखा होगा बहुत अच्छे से कि सरोगेसी क्या होता है। फिर आपने देखा होगा कि इलेक्टोरल बॉन्ड्स जो हैं ये हमारा पब्लिक इशू है। तो ये सारी चीजें भी आपकी एग्जामिनेशन में पूछी गई हैं और ये आगे भी पूछी जा सकती हैं। तो अगेन इट बिकम्स इंपॉर्टेंट कि आप इन चीजों के बारे में इन डेप्थ जो है वो एक अंडरस्टैंडिंग स्टैब्लिश करिए। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे। सर यहाँ पर मैं आपके लिए कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर क्वेश्चंस जो है वो लेकर आया हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पे parliament passed the criminal procedure identification act in the year 2022 और उससे जुड़े हुए कुछ रूल्स जो हैं वो यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा पारित किए गए हैं। इसके बेसिस पे ये पूरा का पूरा आपका पैराग्राफ है एंड यही वो चीज़ है जो आपके एग्जामिनेशन में पूछी जाती है। ठीक है, आप देख सकते हैं लास्ट ईयर मैं ये पूरा का पूरा जो इशू है ये लाइव पढ़ा रहा था, जिसकी वजह से बच्चों को जो है ये चीज़ें समझ में आई थी। ठीक है, अगला sir surrogacy act. Again surrogacy act जो है ये 2021 में आया था, लेकिन इससे जुड़े हुए रूल्स उस समय सबसे ज्यादा कंट्रोवर्शियल कंसिडर किए जा रहे थे पब्लिक मैटर से रिलेटेड, पब्लिक पॉलिसी इशू से related. Why? Because when we talk about surrogacy, sir ये एक ऐसा पर्टिकुलर कानून है जो कि अलाउ कर रहा था केवल और केवल एल्ट्रुस्टिक सरोगेसी को।
केवल और केवल एल्ट्रुस्टिक सरोगेसी को। Now since it is only talking about the altruistic surrogacy, तो इसको जो है सबसे ज्यादा कंट्रोवर्शियल कंसिडर किया गया था कि आपने अल्टीमेटली जो कमर्शियल सरोगेसी है उसके बारे में तो बात ही नहीं करी। तो again this become a this become an issue जो कि हमें इंपॉर्टेंटली पढ़ना था। उसके बाद आते हैं जी आगे, ये आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने पूरा का पूरा सरोगेसी एक्ट जो है वो बच्चों को इन डिटेल समझाया था। एंड जिन बच्चों ने पढ़ा था इंटेंडिंग कपल की क्या एलिजिबिलिटी है, 25 साल 35 साल सरोगेट मदर के लिए एलिजिबिलिटी है, यही सब चीज़ें तो यहाँ पे दी गई हैं। सर ये इंटेंडेड कपल की आपकी एलिजिबिलिटी, ये आपकी सरोगेट मदर की एलिजिबिलिटी, ये सब कुछ यहाँ दिया गया है and it was dealt in detail by me. ठीक है, इसके बाद सर कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट ये न्यूज़ में था। एंड जब ये मैं बच्चों को पढ़ा रहा था तो एट टाइम्स कुछ बच्चों ने ये भी सवाल उठाया कि सर हम ये क्यों पढ़ रहे हैं, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट तो दूर दूर तक हमें पढ़ने के लिए नहीं होना चाहिए। तो सर ये इसलिए पढ़ रहे थे क्योंकि अगेन कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में परिवर्तन हुए थे एंड कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में जो परिवर्तन हुए थे वो अल्टीमेटली जो है कंट्रोवर्शियल भी थे थोड़े बहुत, एंड इसमें ई कॉमर्स जो है उनके लिए अलग से प्रोविजंस बनाए गए थे। तो एक तरह से आप ये समझिए कि 2019 में तो हमने पूरा का पूरा कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट ही बदल दिया और उसके बाद उसमें भी जो है बार बार जो है हम चेंजेस लेकर आ रहे थे। तो इसीलिए आप देखिए अगेन उसी पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म पे मैं आपको जो है यहाँ पर पढ़ा रहा था कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट डिटेल में कि क्या-क्या अधिकार जो हैं वो कंज्यूमर्स के यहाँ पर हैं, और आप देख सकते हैं यहाँ पर इसी प्रकार की चीज़ें जो है वो पूछी गई थी इन डिटेल। ठीक है, इसके अलावा सर ट्विटर की यहाँ पर बात हुई है जहाँ पे they are talking about some of the sections of the IT act. तो मैंने अपनी क्लासेस में आईटी एक्ट जो है बहुत डिटेल में पढ़ाया था, श्रेया सिंघल केस पढ़ाया था, तो बच्चों से ये चीज़ें भी बन गई थी। Similarly when we talk about Supreme Court ने अनुराधा भसीन केस जो है ये पास किया है, अनुराधा भसीन केस जो है ये सुप्रीम कोर्ट में इसमें जजमेंट आया है। However article number 19 clause A के अंतर्गत हमारे यहाँ कुछ अधिकार हैं और फिर इनमें लगने वाले कुछ आपको देखने को मिलेंगे क्या सर, रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस। तो चूंकि रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस की बात हुई थी और इस आर्टिकल 19 की बात हुई थी, सर ये मेरे द्वारा यहाँ पर एक दिन पहले बच्चों को पढ़ाया गया था जहाँ पे we were studying about all the issues जो, uh, ऑल दी राइट्स जो कि आर्टिकल 19 में दिए गए और उसके साथ जुड़े हुए रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस को भी यहाँ पे स्पेसिफिकली लिखा गया था। Same goes for the electoral bond scheme, ये भी बच्चों को पढ़ाया था। Quashing of F I R four ninety eight A मैंने ड-, बार बार बच्चों को पढ़ाया है और बोला भी है कि ये इंपॉर्टेंट इशू है। NALSA when I was teaching D P S P मैंने डिटेल में पढ़ा रखा है। तो आई बिलीव आपको ये समझ में आया होगा कि जो मैं यहाँ पर कहने जा रहा हूँ ये out of an analogy, out of the mindset जो मैं पढ़ पा रहा हूँ यहाँ पे कंसोर्शियम का, उसके तहत ही आपको बता रहा हूँ। However even I am not God, मैं कंसोर्शियम नहीं हूँ, मैं जो है यहाँ पर आपका भगवान नहीं हूँ और ना ही मेरे घर में पेपर बनता है। तो इस स्थिति में even I am trying to make the speculations on the basis of what sir, on the basis of what has happened in the past and क्या चीज सिलेबस में दी गई है and what is the mindset of consortium and what can happen in the coming future. ठीक है, इन सभी चीजों को मद्देनजर रखते हुए ये पूरा का पूरा आपको एक एनालॉजी यहाँ पर मेरे द्वारा दी गई है। अब आपको करना क्या है सर, मैं आपसे यही कहूंगा कि अगर अभी भी आपने अपनी तैयारी शुरू नहीं करी है तो what would I suggest is कि आप जाइए और सबसे पहले बेसिक लॉज को कवर करने की कोशिश करिए। अगर आप Unacademy के सब्सक्राइबर हैं तो आपको मेरा पूरा का पूरा course that is on constitution of India वो देखने को मिलेगा Unacademy प्लस पे। आप जाकर उस पूरे कोर्स को फॉलो करिए। I can tell you in writing कि उसके बियॉन्ड आपको कॉन्स्टिट्यूशन से कुछ भी नहीं आने वाला है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं बाकी लीगल current affairs की, लीगल करंट इश्यूज की, तो उसके लिए व्हाट आई डू इज कि मैं सारे बिल, सारे एक्ट्स, हर चीज़ को जो है कवर करता हूँ इन डिटेल, जो कि हर सुबह 10 बजे मेरे द्वारा क्लास मंडे टू सैटरडे यहाँ पर ली जाती है। आप उस क्लास में जुड़ सकते हैं। और अगर आपको बैकलॉग जो है वो क्लियर करना है, ऑब्वियसली बात है बच्चों के मन में सबसे पहले ये होता है कि सर हमारा बैकलॉग क्लियर हो जाना चाहिए, तो जो ऑलरेडी आपका बैकलॉग क्रिएट हो चुका है उसके लिए अगेन आप Unacademy के इसी चैनल पे जाइए, प्लेलिस्ट पे जाइए, जहां पर आपको लीगल current affairs की डिटेल्ड प्लेलिस्ट जो है वो मिल जाएगी, जहां पर मेरे द्वारा पूरे 10 महीने के current affairs के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर करने की कोशिश करी गई। तो एक तरह से बेसिक लॉ आप कवर कर सकते हैं। वन शॉट मैंने यहाँ पे लॉ ऑफ टॉर्ट्स का डाला है, वन शॉट मैंने जो है यहाँ पर आपके लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का किया है, कॉन्स्टिट्यूशन मेरा पूरा का पूरा जो है वो एक कोर्स आपको प्लस में मिल जाएगा और लीगल करंट इश्यूज जो हैं वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो अगर आप समझदार हैं और थोड़ा सा मेहनत करना चाहते हैं देन आई वुड से आपके पास अपॉर्चुनिटी है। इस अपॉर्चुनिटी की मदद से आप इस एग्जामिनेशन को क्रैक कर सकते हैं और लीगल में तो डेफिनेटली आप बहुत आसानी से एस कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं आगे। सर यहाँ पर एक वन टाइम ऑफर आपके लिए Unacademy लेकर आया है, इसके बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा। ये थ्री फोल्ड ऑफर है। Why am I saying three fold offer, ध्यान से देखिएगा। सर Unacademy सबसे पहले तो आपको अभी तक 25% का डिस्काउंट देता था, बट अब आपको 35% का डिस्काउंट देखने को मिल रहा है, यानी इवन 10% मोर जो Unacademy का मैक्सिमम डिस्काउंट का यहाँ पर अलाउंस है। तो उसके बियॉन्ड जाकर 35% तक का डिस्काउंट दिया जा रहा है। एंड साथ ही साथ सर सेकंड फोल्ड 3 मंथ्स तक का फ्री एक्सटेंशन। आप देखिए अगर आप 3 मंथ का पैक लेते हैं तो 1 मंथ का फ्री एक्सटेंशन, 1 मंथ का फ्री एक्सटेंशन मिलेगा। 12 मंथ्स का पैक लेते हैं तो आपको 3 मंथ्स का फ्री एक्सटेंशन मिलेगा। बट इसको कैसे अचीव किया जा सकता है sir? By using the code bar five.
जैसे ही आप बार फाइव कोड का यूज करोगे आप इसको अचीव कर लोगे। लेकिन सर ये तो सिर्फ टू फोल्ड हुआ ना, what is the third fold? Sir third fold जो है वो आपको यहाँ दिखेगा and that is CLAT assure program. अगर आप अपने आप को आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में रजिस्टर करते हो, आप अपने आप को आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में रजिस्टर करते हो using the code bar five, B A R five, अगर आप बार फाइव कोड का यूज करते हुए अपने आप को आइकॉनिक में रजिस्टर करते हो और फिर उसके बाद 300 आवर्स की क्लासेस करते हो एंड 10 लाइव टेस्ट देते हो, बस इतना करना है। अगर आप इतना कर लेते हो, Unacademy को ये लगता है कि आपका सिलेक्शन एनएलयू में हो ही जाएगा, लुकिंग इनटू द प्रेसिडेंट जो Unacademy के द्वारा रिजल्ट्स दिए गए। बट सपोज खुदा ना खास्ता अगर आपका इस साल भी सिलेक्शन नहीं होता है तो फिर क्या? तो सर वैसी स्थिति में Unacademy आपको 1 ईयर का फ्री सब्सक्रिप्शन देने वाला है प्लस का, और वो पूरी तरह से डेडिकेटेड होगा कि आप 2025 में डे 1 से तैयारी करिए और सब कुछ आपके लिए फ्री होगा, मॉक टेस्ट, क्लासेस, एवरीथिंग, सारा का सारा plus subscription will be free for 1 year. करना क्या सर? बस आपको आइकॉनिक लेके इतनी चीजें करनी है, उसके बाद चिल हो जाइए कि मैं अपना एग्जाम जो है फ्री माइंड से दे सकता हूँ। ठीक है, आई होप ये चीज़ समझ में आई होगी कितना ज़्यादा अच्छा यहाँ पर ऑफर है। बट ये कैसे अवेल कर सकते हैं? By using the code bar five. इसके अलावा अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो सर 25% का डिस्काउंट है, जिसमें आपको प्लस सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा। अगेन इसके लिए भी आपको कोड यूज करना पड़ेगा and this code is the code of bar five. आगे आते हैं सर, आगे जब आप आएंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि Unacademy के अलग-अलग सेंटर्स हैं, दिल्ली सेंटर, पुणे सेंटर और लखनऊ सेंटर। इन सेंटर्स में जाकर आप जो है समय-समय पे रियल एग्जामिनेशन फील लेते हुए जाकर जो है एग्जाम दे सकते हैं। ये जो आप रियल एग्जामिनेशन फील लेके एग्जाम दोगे ना, तो उसमें क्या होता है, आप कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में एग्जाम दे रहे होते हो, वहां पर वैसी ही फीलिंग आएगी, वही एंजाइटी होगी जो आपको रियल एग्जामिनेशन के अंदर होगी। तो उसकी मदद से एक तरह से आप सिमुलेशन पहले ही कर पाओगे, even before the day of the examination. पहले ही आपका सिमुलेशन जो है वो हो जाएगा, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, आपके एग्जामिनेशन के लिए अच्छा होगा। ठीक है, चलिए इसके अलावा जी, अ, क्रैश कोर्स जो है ये ऑलरेडी शुरू हो चुका है for CLAT and other LLB examination 2024 के लिए। ये बैच फोर्टीन ऑफ सितंबर से शुरू हुआ है। अगर आप इसमें अपने आप को रजिस्टर कराना चाहते हैं, आप बार फाइव कोड का यूज कर सकते हैं। Other than that, rank improvement batch, rank improvement batch ये जो है अगेन Unacademy के द्वारा आपके लिए लाया गया है। ये ट्वेंटी एट्थ ऑफ सितंबर से ही शुरू हुआ है। इस बैच में भी रजिस्टर करने के लिए आप बार फाइव कोड का यूज कर सकते हैं।
इसके अलावा सर एस लीगल बैच, ये 2025 के L SET, M H C E T, CLAT, AILET, SLAT इन सभी के लिए शुरू किया जाने वाला है, जो कि सेकेंड ऑफ अक्टूबर से शुरू हो जाएगा। अगेन इसमें आपको क्या यूज़ करना है सर? बार फाइव कोड का यूज़ करना है। जैसे ही आप बार फाइव कोड का यूज़ करेंगे you will get to see the maximum discount. ठीक है, अब बच्चे पूछते हैं कि सर ये आइकॉनिक आइकॉनिक हम बार बार बोलते हैं, बट आइकॉनिक प्रोग्राम का क्या फ़ायदा है? तो सर आइकॉनिक प्रोग्राम में पहले तो सबसे पहले वो सारी चीज़ें मिलती हैं जो कि एक प्लस में मिलेंगी। प्लस में आपको क्या मिलता है सर? प्लस में आपको मिलती है लाइव क्लासेस, प्लस में आपको मिलते हैं मॉक टेस्ट। तो ये सारी चीज़ें आपको आइकॉनिक में भी मिलेंगी। लेकिन इसके अलावा सर आपको रेज हैंड का फीचर मिलता है, जहां लाइव क्लास में आप फैकल्टी से बात कर सकते हैं। आपको लाइव मेंटोरशिप सेशंस मिलते हैं, आपको घर पे फिजिकल नोट्स जो है घर तक पहुंचाए जाते हैं, घर तक आपके जो है फिजिकल मॉक टेस्ट यानी कि हार्ड कॉपी मॉक टेस्ट की पहुंचाई जाएगी, और आप जो है ऑफलाइन सेंटर्स में जाकर ऑफलाइन सेंटर्स में जाकर as per the availability test जो है वो दे सकते हैं। ये पूरा का पूरा जो है इफेक्टिव तरीके से यहाँ पर काम किया जाता है। ठीक है, I hope I am clear with all of this. किस तरीके से आपको अनअकैडमी को जो है यूटिलाइज करना है, ये बार फाइव कोड का यूज करके आप किस तरीके से अपने लिए मोस्ट इफेक्टिव जो है स्ट्रैटेजी बना सकते हैं, किस तरीके से आप जो है Legal Reasoning को टैप कर सकते हैं, ये सारी की सारी चीज़ें आपको I guess अब पता चल गई होगी। अब करना कुछ नहीं है, जाइए अपना एक डिटेल्ड प्लान बनाइए, एक राइट माइंडसेट बनाइए और उसके बाद कार्य करना जो है वो शुरू कर दीजिए अपने एग्जामिनेशन के लिए। समय बहुत कम बचा है, but again I would say अगर आप इस तर, इस टाइम को सबसे अच्छे तरीके से यूटिलाइज करते हो, इफेक्टिवली यूटिलाइज करते हो, देन आपको कोई नहीं रोक सकता आपके एग्जामिनेशन को क्रैक करने से। बट येस मेहनत लगेगी, बट येस इसके लिए आपको जो है डेडिकेशन लगेगा, एंड बट येस इसके लिए आपको बहुत सारा हार्डवर्क जो है वो करना पड़ेगा। अगर आप इतना कर लेते हो guys and girls, you will be in the best of the best position to crack the examination. And yes, to all those who want to hear this, it is possible to crack the examination in two months, provided आप अच्छी तरीके से मॉक्स को भी अपनी तैयारी में इंक्लूड कर रहे हैं। एंड मॉक्स कहाँ से करें सर, भटकना क्यों है? अनअकैडमी के आप पोर्टल पे जाइए या इस क्यू आर कोड को स्कैन करिए और स्टोर पे जाइए। जैसे ही आप अनअकैडमी स्टोर पे जाएंगे आपको 70 से ज़्यादा फुल लेंथ मॉक टेस्ट जो है आपके लिए वहाँ रखे जा चुके हैं। आप जाइए, आप अलग अलग एस के यूज़ जो है वो इस प्राइस से शुरू हो रहे हैं, आप वहाँ परचेज कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है कि सर वो अभी भी ज़्यादा है तो बार फाइव कोड का यूज़ करें तो आपको इससे भी ज़्यादा जो है डिस्काउंट यहाँ पर देखने को मिलेगा। ठीक है, चलिए, with this I am signing off. Thank you so very much for your valuable time. Keep studying, keep drilling. जय हिंद, जय भारत।